हेलो नमस्ते दोस्तों, आज divya Help Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही नए तरीके से पोहे से हम गर्मियों में नाश्ता कैसे बना सकते हैं, जो हमारे को ताज़गी भी देगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा और हेल्दी रहेगा, वो बताऊंगी। तो आप इसको बिना किसी झंझट के आराम से बना सकते हो, केवल ये दस मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो एक बार आप इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पोहे ले लिए हैं। तो आप ये देख सकते हैं, आज मैं आपको पोहे से नाश्ता बनाने बताऊँगी, जो आप गर्मियों में खाएँगे ना तो आपको बहुत ही ताज़गी मिलेगी। और इस नाश्ते को अगर आपने एक बार बना लिया ना तो आप इसको बार बार बनाकर खाओगे, बहुत ही टेस्टी बनता है ये और बहुत ही ईजी तरीके से बन जाता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप ये देख सकते हैं, सबसे पहले तो मैंने पोहे ले लिए हैं। पोहे मैंने एक कटोरी के लगभग लिए हैं। तो आप नॉर्मली जो घर में पोहे होते हैं ना वो ही आप ले सकते हो। तो इस तरीके से पोहे से ही मैं आपको नाश्ता बनाना बताऊँगी। ये मैंने आधी कटोरी सूजी ली है। सूजी जो बारीक वाली होती है ना वो वाली सूजी ली है मैंने। तो इस टाइम आपको नॉर्मल आप कोई सी भी सूजी ले सकते हो। तो इस तरीके से मैंने सूजी ले ली है आधी कटोरी के लगभग। तो इस टाइम मैंने डेढ़ सौ ग्राम के लगभग सूजी ली है। तो आप ये देख सकते हैं बारीक वाली सूजी है। ये मैंने चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास चावल नहीं है, चावल का आटा नहीं है, तो आप चावल को थोड़ा सा रोस्ट करके उसको भी पीस सकते हो। तो मैंने चावल का आटा लिया है। घर में सभी के आसानी से मिल जाते हैं चावल, तो आप ना आराम से पीस भी सकते हो घर में। तो मैंने जो सूजी लिया ना उसको ऐड करेंगे और जो पोहे ना उनको ऐड करेंगे। तो इन दोनों को, इन दोनों का जो कच्चापन होता है ना उसको निकाल देना है। और ये थोड़े से आप देख सकते हो थोड़े से इनको सेक लेना है लो फ्लेम पे बिल्कुल। तो इसको चार मिनट के लिए सेकेंगे लो फ्लेम पे। तो इनको ना अच्छी तरीके से सेक लेना है। बहुत ही आसान तरीके से नाश्ता बन के तैयार होता है। तो आप ना एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बिल्कुल कम मेहनत में बन के तैयार होता है नाश्ता। और अगर आपने इस तरीके से बना लिया ना तो आप इसका टेस्ट कभी नहीं भूलने वाले हैं। और इस तरीके से गर्मियों में एक बार ये नाश्ता बनाना कर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये सीख चुका है, चार मिनट हो चुके थे तो मैंने इसको निकाल लिया। और ये मैंने जो जार होता है ना वो लिया मैंने। तो इस तरीके से दोनों ही चीज़ों को डालकर पीस लेना है। तो इस जार में दोनों ही चीज़ों को डालेंगे और फिर इनको बिल्कुल जैसे बारीक पीसते हैं ना वैसे पीस लेंगे। तो अब इनको पीस लेना है। तो मैंने इसको पीस लिया, आप ये देख सकते हैं। तो आसानी से आपको इस तरीके से पीस लेना है। तो इस तरीके से इसको पीस के ना आप ट्रांसफ़र कर लेना है बाउल में। तो मैंने इस तरीके से बाउल ले लिया, तो इसमें मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो इस तरीके से आप बिल्कुल आसान तरीके से बना सकते हो नाश्ता। तो अब जो मैंने चावल का आटा लिया था ना उसको डाल दिया है। ये मैंने दही लिया है, तो दही आप ये देख सकते हैं इस टाइम ना मैंने, आप देख सकते हैं एक कटोरी फुल के लगभग लिया है दही। और आपको ताज़गी देने वाला नाश्ता बनेगा। तो गर्मियों में इस तरीके से नाश्ता बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देख सकते हैं दही अच्छी तरीके से मिक्स हो चु हो चुका था। तो ये मैंने पानी लिया, तो पानी को भी डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो अच्छे तरीके से पानी को भी मिक्स कर लेना और जो स्मूथ बैटर होता है ना उस तरीके से इसको बना लेना है। तो ये अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये स्मूथ बैटर बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। तो इसको पाँच मिनट के लिए ढक के रखेंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छे से अच्छी तरीके से फूल सके। ये मैंने कढ़ाई लिया, कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया था। तो ये तेल में अच्छे तरीके से गर्म होने के बाद जीरा और हींग डाल दिया मैंने। ये मैंने हरी मिर्च और प्याज जो होते हैं ना वो लिया है मैंने। तो इन दोनों को डालकर थोड़ा सा इनको रोस्ट कर लेना है। तो ये थोड़ा सा मैंने इनको रोस्ट कर लिया, आप ये देख सकते हैं। तो इस तरीके से ना आपको थोड़ा सा रोस्ट कर लेना। उसके बाद आपको इसमें मसाले डालने हैं।
तो मैंने सबसे पहले इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है स्वाद अनुसार। तो डेढ़ चम्मच के लगभग मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चम्मच के लगभग मैंने डाला है हल्दी। और अब इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करेंगे। और सबसे पहले तो इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे एक बार। ये बहुत ही आसान तरीके से नाश्ता बन के तैयार होता है, तो आप इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये बिल्कुल यूनिक नाश्ता बन के तैयार होने वाला है। तो ये देख सकते हैं स्वाद अनुसार आप नमक डाल सकते हो। तो नमक मैंने इस टाइम दो चम्मच के लगभग लिया है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो सभी चीज़ अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी हैं। और मैंने सरसों का तेल लिया था, तो ये मैंने जो आलू लिया ना उसको डाल देंगे। तो आलूओं को ना बिल्कुल अच्छी तरीके से पहले तो इनको मैंने बॉईल कर लिया था और फिर बॉईल करने के बाद इनको पका लिया था। तो ये देख सकते हैं आलूओं को ना इस तरीके से आप ये देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। और आलूओं को आपको बॉईल करने के बाद इनको ना इनका छिलका उतार कर मैश कर लेना और उसके बाद ही डालना है। तो ये अमचूर पाउडर होता है ना वो लिया है मैंने। तो आपको खट्टे कर वो नींबू या आपको टमाटर की भी यूज़ नहीं है खट्टा करने के लिए मसाले को, आप अमचूर पाउडर डाल सकते हो। इसको मिक्स करेंगे और फिर मसाले को साइड में रख देंगे। बन के तैयार हो चुका है मसाला दो मिनट में। तो ये मैंने फिर से आप देख सकते हैं ये ले लिया है ये। तो आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से बैटर इस तरीके से गाढ़ा हो चुका है। तो अब इसमें ना बेकिंग जो सोडा होता है ना वो डाल देंगे। तो पाँच मिनट के बाद ये फूल के तैयार हो जाता है। तो अब इसमें सबसे पहले तो नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि पहले मैंने इसमें नमक नहीं डाला था, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है सबसे पहले तो। और फिर इसमें डालना है, ये मैंने बेकिंग सोडा लिया, बेकिंग सोडा डालेंगे। आप चाहें तो इनो का यूज़ कर सकते हैं, इस टाइम मैं सोडा का यूज़ कर रही हूँ। और अगर आपको नहीं करना है तो आपको ना आधे घंटे के लिए रखना पड़ेगा बैटर को, ताकि ये फूल सके अच्छी तरीके से। तो ये मैंने पैन ले लिया है। तो पैन में से सबसे पहले तो हम इस तरीके से ऑयल डाल देंगे। आप चाहें तो घी भी का यूज़ कर सकते हैं, बट इस तरीके से अभी मैं इसमें ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप घी के यूज़ करेंगे तो और भी अच्छी बात है। तो ये देख सकते हैं अच्छी तरीके से पैन गर्म हो चुका था। उसके बाद मैंने इस तरीके से इसमें ऑयल भी डाल दिया है। तो ऑयल डालने के बाद अब ना मसाला डाल देंगे, जो मैंने बैटर बनाया था ना उसको डाल देना है। तो जो सूजी का बैटर था ना वो मैं इस तरीके से डाल दूँगी और थोड़ी सी मोटी लेयर ही रखनी है आपको। आपको इस टाइम नॉन स्टिक तवे पे ही सेकना है इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैंने फैला लिया है। और अगर आप चाहें तो नॉर्मली तवे पे भी बना सकते हो, बट आपको ऑयल ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो मैंने जो मसाला था ना उसकी इस तरीके से लेयर बनाई है और उसके ऊपर भी इस तरीके से आपको फैला लेना है। तो ये ऊपर आपको ना चार मिनट लग जाएंगे इसको सेकने में। तो ऊपर की लेयर सबसे पहले तो सेक लेंगे और फिर ये सेक जाए ना फिर आपको पलट लेनी है दूसरी साइड से। तो अब ये ना थोड़ी सिक चुकी है, तो इस तरीके से मैंने इसको पलट लिया है। तो आप ये देख सकते हैं इस तरीके से सभी नाश्ते को बना के तैयार कर लेना और तीन मिनट तक इसको नीचे वाली लेयर को सेकना है। तो इस तरीके से मैंने नाश्ते बना के तैयार कर लिए हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और एक बार आपने इस तरीके से बना लेना तो आप इसको बार बार बना कर खाओगे। जितने दिखने में अच्छे लगने हैं उससे कई ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा होगा। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो आप ये देख सकते हैं मसाला भी इसमें अच्छी तरीके से कोटेड है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye. और वीडियो देखने के लिए भी आपका धन्यवाद।